नगर की छः नंबर डिस्पेंसरी में है, जहां हम डॉक्टर अवंतिका जी से बात करना चाहते हैं, जो गर्मी को देखते हुए डिहाइड्रेशन हो रहा है उसके बारे में हम कुछ सवाल करना चाहते हैं मैम से। मैम, आप डिहाइड्रेशन के बारे में बताएं, जैसे अब गर्मियाँ आ रही हैं तो उस हिसाब से आप क्या कहना चाहेंगे डिहाइड्रेशन पे?
जी, डिहाइड्रेशन मेनली जब तरल पदार्थ हमारे शरीर में कम होने लगते हैं, पानी की मात्रा की कमी होने लगती है, तो हम उसे डिहाइड्रेशन कहते हैं। इससे कई तरह के लक्षण होते हैं, जैसे पानी अधिक अत्यधिक प्यास लगना, पेशाब ज़्यादा आना, हाथ पाँव स्किन ड्राई हो जाना, ठंडी पड़ जाना, मांसपेशियों में ऐंठन होना, ये सारे कारण डिहाइड्रेशन के होते हैं। इनसे बचाव के लिए, तुरंत बचाव के लिए गरीब से गरीब व्यक्ति पानी में नमक डाल के तुरंत पी ले। सोडियम की कमी से डिहाइड्रेशन सबसे ज़्यादा होता है। डिहाइड्रेशन के लिए हम जो भी हमारे पास मरीज़ आते हैं उनसे उनकी हिस्ट्री लेते हैं, उनके लक्षण पूछते हैं, उनको क्लिनिकली हम एग्ज़ामिनेशन करते हैं, उनकी स्किन वगैरह सारा उनका पूरा यूरिनेशन के बारे में, यूरिन एग्ज़ामिनेशन की भी ज़रूरत हो तो हम वो भी कराते हैं। कई बार कई मरीज़ों में पेशाब पीला भी आने लगता है। इस तरह से गर्भवती महिलाओं में भी हम पूरी उनसे हिस्ट्री लेते हैं, उनके लक्षण पूछते हैं। तो डिहाइड्रेशन में सबसे पहले एक हमें उपाय करना चाहिए, हम नारियल पानी से भी उपाय कर सकते हैं, नींबू पानी से भी हम उपाय कर सकते हैं। कुछ भी नहीं हो तो हम पानी में नमक डाल के भी हम उसका सेवन कर सकते हैं।
मैम, देखा जाए तो अभी जिस हिसाब से कोरोना बढ़ रहा है तो इसके मतलब रोज़ कितने पेशेंट आपके पास आते हैं इस टाइप?
देखिए, कोरोना का आगमन स्टार्ट हो चुका है। अभी भी जो आम जनता है वो जागरूक नहीं है, किंतु हमारे अस्पताल में आदरणीय चिकित्सा मंत्री महोदय, आदरणीय मुख्यमंत्री महोदय, सभी ने बहुत अच्छी सुविधाएं हमें प्रदान कर रखी हैं। आर जी एच एस, चिरंजीवी और लैब हेतु सुविधाएं, जांच हेतु सारी सुविधाएं, तो हम रेगुलर कोरोना की जांचें हमारे यहाँ की जा रही हैं। दो से तीन केसेस प्राय हमें प्राप्त हो रहे हैं हफ्ते में, तो उसके हेतु हम मरीजों को दिशा निर्देश दे रहे हैं कि वे मास्क का प्रयोग करें, मास्क लगा के ही आएँ, अपनी बूस्टर डोज चेक करें कि वो लगी है कि नहीं लगी है, नहीं लगी है तो तुरंत चिकित्सालय में संपर्क करें। हमारे प्रताप नगर में अभी आर यू एच एस में बूस्टर डोज लगाई जा रही है। इसके अलावा जिनके भी पॉजिटिव केसेस आ रहे हैं हम उन्हें तुरंत प्रभाव से चिकित्सक से संपर्क करने के लिए कह रहे हैं और उनको तुरंत हम कोरोना का जो हम पुराना इलाज देते थे वही रूटीन हम उनको दे रहे हैं। इसके अलावा प्रोफाइलैक्टिकली भी हम मरीजों को ये समझा रहे हैं कि आप दूरी बनाए रखें, भीड़ भड़ाके से दूर रहें। इसके अलावा अपना खान पान में इम्यूनिटी की चीज़ें जैसे हरी सब्जियां हैं, फल हैं, ताज़ा है, दूध है वगैरह है। गर्भवती महिलाओं को भी हम दिशा निर्देश दे रहे हैं, लक्षण आते ही तुरंत चिकित्सा से संपर्क करें।
मैम, रोज़ जितने पेशेंट आते हैं उस हिसाब से आरटीएच बिल के जब विरोध डॉक्टरों ने किया था, प्राइवेट हॉस्पिटल सारे बंद थे, तो उस दौरान और अब में पेशेंट में कितना फ़र्क आया? उस टाइम आपके पास कितने आते थे और अब कितने आ रहे हैं पेशेंट रोज?
देखिए, उस टाइम हमारी ओपीडी काफ़ी बढ़ गई थी और ओपीडी जनरली मेरे हॉस्पिटल में सेक्टर छः प्रताप नगर में 200 से 250 की ओपीडी प्रतिदिन की होती है। उस समय हमारे पास 300 साढ़े तीन सौ मरीज़ डेली आ रहे थे। काफ़ी खुला हो गया था कि सारे अस्पताल बंद हैं। इवन कई मरीज़ तो घर तक भी पहुँच रहे थे। कईयों को इस तरह की बीमारी थी जिनका प्राइवेट में इलाज होना चाहिए और हो नहीं पा रहा था। हालाँकि बड़ी दुखदाई स्थिति थी। हमने जितनी सेवाएँ हमें दे सकते थे उतनी हमने दी।
आप हमें बताएँ कि आपके पास यहाँ के सिवा और क्या-क्या चार्ज हैं?
जी, यहाँ पे मैं अपना एज ए लेडी डॉक्टर मेरे पास मेडिको लीगल केसेस का भी चार्ज है। मेडिको लीगल केसेस यानी जैसे बलात्कार संबंधी जितने मुआयने होते हैं मेरे एरिए के, मेरे प्रताप नगर एरिए के, जिसमें नाबालिग बच्चियों के भी बलात्कार के मुआयने हम लोग करते हैं। कई बार मेडिकल बोर्ड में भी अधिकांश हमारी ड्यूटियाँ लगती है और हम उसे बहुत ही खूब तरीके से हम एक पीड़ित महिला की मदद के लिए हम उसको करते हैं।
तो रोज़ मतलब महीने में या रोज़ कितने केस आ जाते हैं आपके पास इस तरह के?
जी, काफ़ी इस तरह के केसेस हमारे पास आ रहे हैं। हफ्ते में दो से तीन केसेस हमारे पास आते हैं, जिसमें एक मेडिकल बोर्ड होता है, एक से दो हमारे एरिए के बलात्कार संबंधी मुआयने होते हैं, जिसमें फ्रेश केसेस थोड़े कम होते हैं, ओल्ड केसेस ज़्यादा होते हैं। लेकिन मेरा ये मानना है कि इतनी कड़ी सुरक्षा के बाद भी सरकार द्वारा वह महिला आयोग से लेके, महिला कमेटियों से लेके, संगठन से लेके, हर तरह की सुविधा होने के बाद भी हमारे देश में, हमारे राजस्थान प्रदेश में इस तरह की घटनाएँ बहुत ज़्यादा घटित हो रही हैं। तो मेरा ये एक अनुरोध है कि मतलब जो हमारी नाबालिग बच्चियाँ हैं, जो हमारी पीड़ित महिलाएँ हैं, उन्हें हम किस तरह से एक इस तरह की कोई सज़ा, इस तरह की कोई एक्ट, इस तरह का कोई सीरियस हम उन विक्टिम्स के जो दुष्कर्मी हैं उनके लिए रखा जाए कि उन्हें एक महिला के पास आने में भी वो दस बार सोचें, उन्हें डर लगे कि मैं इस महिला व या इस बच्ची के साथ में इस तरह की चीज़ ना करूँ, इस तरह का दुष्कर्म ना करूँ। इस तरह से हम इस चीज़ से निदान पा सकते हैं। धीरे धीरे हमें इस चीज़ के संबंध में सरकार से भी मैं आग्रह करूँगी और अनुरोध करूँगी। बाकी हमारी तरफ से एज ए चिकित्सक, एज ए महिला चिकित्सक, मैं मेडिकल मुआयने में, मेडिकल बोर्ड में महिलाओं को, पीड़ितों को न्याय दिलाने हेतु जुडिशरी तक जाने के लिए हम तैयार हैं।
आपने देखा, हमने बात की डॉक्टर अवंतिका से, डिहाइड्रेशन को लेकर भी बात हुई, कोरोना को लेकर भी बात हुई और जो अब अपराध बढ़ रहे हैं, जो बच्चियों के साथ बलात्कार के केस हो रहे हैं, उसको लेकर भी हमने बात की। बहुत बहुत धन्यवाद डॉक्टर अवंतिका जी, आपने हमें ये जानकारी दी उसके।